हेलो दोस्तों, ये है इंडिया की सबसे ज़्यादा सेल होने वाली बाइक 2023 की Hero Splendor plus i three S B S six का ब्लैक कलर। आप इसे Canvas edition भी कर सकते हो। इस बाइक में आपको क्या क्या Features मिल जाते हैं, mileage कितनी मिलती है, स्पेसिफिकेशन क्या क्या है। अभी जो इसकी कीमत निकल के आ रही है वो है इसकी एक शोरूम कीमत तिहत्तर हज़ार दो सौ छब्बीस रुपीज़ और इसकी On Road कीमत है अट्ठासी हज़ार तीन सौ तिरासी रुपीज़। ये On Road कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Radha Hari automobile Darbhanga road Bakhri Muzaffarpur स्थित SHOWROOM में। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी ब्लैक कलर का आपको वाइजर देखने को मिल जाता है, जिसपे आपको Hero Splendor Plus की स्टिकर वर्क मिलती है। दोस्तों जैसा कि यह Canvas edition है तो साइड में आप देख सकते हो कोई भी आपको ग्राफिक के वर्क नहीं मिलते हैं। हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि नॉन फ्लेक्सिबल दिए गए हैं। हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको multi reflector halogen headlamp setup आपको मिलता है लो बीम और हाई बीम के साथ। साथ साथ छोटा सा एक पायलट लैंप भी आप देख सकते हो। नीचे यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो। फ्रंट वाले मडगार्ड की बात करें तो यहाँ पे आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर का मिल जाता है फुल फाइबर बॉडी के साथ, जिसके दोनों ओर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको telescopic hydraulic shock absorber type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। टायर साइज की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के लॉय के साथ। सेफ्टी की बात करें तो इस बाइक में आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाती है, मतलब कि अगर आप इसके पीछे वाले ब्रेक को अप्लाई करते हो तो कुछ परसेंट आगे वाली भी काम करती है। बाकी यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो। स्ट्रक्चर में आपको कोई भी न्यू अपडेट देखने को नहीं मिलता है। फ्यूल टैंक की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो हीरो की यहाँ पे आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। जैसा कि ये Canvas edition है तो इस बाइक में आपको कोई भी ग्राफिक के वर्क नहीं मिलते हैं। 9.8 लीटर की आपको कैपेसिटी मिल जाती है, फुल मेटल बॉडी मिल जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप हीरो के कस्टमर केयर का नंबर देख सकते हो, टैंक पैड मिल जाता है। आगे की ओर चले दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्रोम के फिनिश के साथ इसका हैंडल बार आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप की पॉइंट देख सकते हो, टर्न इंडिकेटर की यहाँ पे आपको इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। स्प्लिट एनालॉग टाइप के आपको मीटर कंसोल देखने को मिल जाते हैं, जिसके साइड में इधर आप देख सकते हो स्पीडोमीटर मिलता है, इकोनॉमी जोन के साथ ओडोमीटर मिल जाती है, साइड स्टैंड की वार्निंग, यहाँ पे आपको i3s की लाइट मिल जाती है। दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आपको फ्यूल गज मिल जाता है, गियर न्यूट्रल की वार्निंग, चेक इंजन और यहाँ पे आपको मेन हेडलाइट की वार्निंग मिल जाती है। और यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है, जैसा कि अब हीरो के सभी बाइकों में मिलता है। मार्केट वगैरह या ऑफिस वगैरह जाते समय इमरजेंसी में आप अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। यहाँ आपको अपर डिपर की स्विच मिल जाते हैं, नीचे आपको टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आपको हॉर्न के स्विच मिल जाते हैं। दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू कलर की आपको i3s की स्विच मिल जाती है, जैसा कि ये बाइक i3s technology के साथ आती है।
नीचे में यहाँ पे आपको रेड कलर का सेल्फ स्टार्ट का स्विच मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर बात करें इस बाइक के सीट कंफर्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन कुछ ज़्यादा सॉफ्ट आपको नहीं मिलती है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। सात सौ पचासी एम एम का यहाँ पे आपको सीट हाइट मिल जाता है। सीट काउल पे यहाँ पे आपको कोई भी ग्राफिक के वर्क नहीं मिलते हैं, जैसा कि ये कैनवास एडिशन है। साइड बॉडी पैनल पे देख सकते हो स्प्लेंडर प्लस की आपको थ्री डी में बैजिंग मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ। नीचे यहाँ पे आपको i3s का स्टिकर वर्क मिलता है और यहाँ पे आपको पावर स्टार्ट की स्टिकर वर्क मिल जाती है। यहाँ पे आपको लॉकर मिल जाता है, प्रोग्रामिंग एफआई की आप बैजिंग देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आप किक लीवर देख सकते हो, राइडर का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। ब्लैक कलर का यहाँ पे आपको ब्रेक पैड मिल जाता है। इंजन पे आपको हीरो की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप इंजन ऑयल कैप देख सकते हो, ब्लैक कलर का मिलता है। स्पार्क प्लग देख सकते हो, क्रैश गार्ड यहाँ पे आपको मिल जाता है क्रोम के फिनिश के साथ। सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। एक सौ पैंसठ एम एम का यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। इंजन और पावर की बात करें दोस्तों तो इस बाइक में आपको संतानवे दशमलव दो सीसी का air cool four stroke two valve B S six F I engine मिलता है। ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है आठ दशमलव जीरो दो पी एस का आठ हज़ार आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है आठ दशमलव जीरो पाँच एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। माइलेज की बात करें तो sixty to sixty five K M P L की ये बाइक आसानी से माइलेज निकाल करके दे देगी। एक सौ बारह के जी का आपको कर वेट मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर इसके पीछे की ओर चलें तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुट रेस्ट मिल जाता है। इसके साथ साथ क्रोम के फिनिश के साथ काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको मेटल का इसके एग्जॉस्ट के ऊपर मफलर गार्ड मिल जाता है। Five step adjustable hydraulic shock absorber type के आपको रेयर में सस्पेंशन मिलते हैं। रेयर टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको अस्सी सौ अठारह का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय के साथ। और इसके रेयर में आपको एक सौ तीस एम एम का ड्रम ब्रेक मिल जाता है। बाकी अगर इसके रेयर प्रोफाइल की ओर चलें तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है। पीछे आपको हीरो की स्टिकर वर्क मिल जाती है। टेल लाइट के ऊपर हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टेल लाइट मिलते हैं। हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिलते हैं। नॉन फ्लेक्सिबल नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो, रिफ्लेक्टर देख सकते हो। दूसरी ओर चलें तो इस साइड से भी आप सीट काउल पे देख सकते हो, कोई भी आपको ग्राफिक के वर्क नहीं मिलते। लेडी पिलियन का यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड मिल जाता है ब्लैक कलर का लेडी पिलियन के सेफ्टी के लिए। फुल चैन सेट की आपको कवरिंग देखने को मिल जाती है मेटल बॉडी के साथ ब्लैक कलर का। इस साइड से भी आप देख सकते हो पिलियन का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। राइडर का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो। साइड स्टैंड कटअप जैसे इस बाइक में आपको फीचर्स मिल जाते हैं। इधर से भी आपको हीरो के इंजन पे ब्रांडिंग मिल जाती है। स्प्लेंडर प्लस की आप थ्री डी में बैजिंग को देख सकते हो, क्रोम के फिनिश के साथ मिल जाता है। नीचे यहाँ पे आपको i3s की स्टिकर वर्क मिल जाती है। और दोस्तों इस साइड से भी आप देख सकते हो पावर स्टार्ट और प्रोग्रामिंग एफआई की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। फ्यूल टैंक पे हीरो के यहाँ पे आपको स्टिकर वर्क मिलती है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की, तो इसकी एक शोरूम कीमत है seventy three thousand two hundred twenty six rupees और इसकी ऑन रोड कीमत है eighty eight thousand three hundred eighty three rupees. ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Radha Hari automobile Darbhanga road Bakhri Muzaffarpur स्थित SHOWROOM में। इस SHOWROOM की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों अगर आप लोग मुजफ्फरपुर से हो या आसपास के किसी भी सिटी से हो तो इस SHOWROOM में आप विजिट कर सकते हो, हीरो के किसी भी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। दोस्तों अगर आप भी अपने सिटी के On Road price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बाइकर्स पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.